नमस्कार। माननीय कला मंत्री श्री बी डी कल्ला जी, श्री राधा बल्लभ त्रिपाठी जी, श्री महेश चंपकलाल जी, भारत रत्न श्री भार्गव जी, श्री भरत गुप्ता जी, श्री भार्गव ठक्कर जी और मिस डॉली ठक्कर जी। आप सभी के माध्यम से rajasthan sanskrit academy जयपुर और राजस्थान संगीत नाटक अकेडमी जोधपुर द्वारा जोधपुर में 13 से 17 दिसंबर तक ये जो पाँच दिवसीय नाट्य शास्त्र पर आधारित राष्ट्रीय कार्यशाला का आयोजन किया जा रहा है, ये बहुत ही कारगर साबित होगी, मुझे पूरा विश्वास है। इस समय जो लोग भी मुझसे मुखातिब हैं, मैं उनसे ये कहना चाहूँगा कि एक ऐसा अवसर है कि मैं समझता हूँ कि किसी को खोना नहीं चाहिए। इस कार्यशाला में रंगमंच की खूबियों, बारीकियों की समझ का अध्ययन है। मैं खुद भी शामिल होना चाह रहा था, लेकिन कोरोना की वजह से जिस तरह का माहौल फ़ज़ा में तारी है तो एहतियात बरतना बहुत ही ज़रूरी था। इस वजह से मेरा आना संभव ना हो सका। लेकिन ये कार्यशाला ऑनलाइन, ऑफलाइन दोनों माध्यमों से संचालित की जा रही है। इसलिए जो जानकारी हासिल होने वाली है उसमें मुझे नहीं लगता कि विशेष फ़र्क पड़ेगा, क्योंकि ये नाट्यशाला नाट्यशास्त्र पर आधारित है और नाट्यशास्त्र में उन तमाम विधाओं का समावेश है जिनके बगैर रंगमंच का कोई भी मायने ही नज़र नहीं आता। नाट्यशास्त्र में उन तमाम कलाओं का ज्ञान समाहित है जो इंसानी ज़िंदगी को बाखूबी जीने की सलाहियत देता है। मेरा खुद भी ताल्लुक एक बहुत ही छोटे से गांव से है, जहां रंगमंच, थिएटर, नाटक, इन सब के कोई मायने नहीं, कोई मतलब ही नहीं थे। हम जानते भी नहीं थे कि नाटक क्या होता है, थिएटर क्या होता है और रंगमंच क्या होता है। रामलीला, रासलीला ये सब तो हम देखे थे और मालूम था, लेकिन थिएटर और रंगमंच से हमारा कोई ताल्लुक़ नहीं था। मैं म्यूज़िक से मेरा ताल्लुक़ था और म्यूज़िक सीखने के लिए मैं घर से चला। जब मैंने हायर सेकेंडरी की तो घर से निकल आया। म्यूज़िक सीखने के लिए मैं आया तो चाह को राह होती है बस कि आपकी जैसी चाहत होती है रास्ता वैसे ही मिल जाता है। तो मैं ललितपुर पहुंचा और ललितपुर में एक नाटक कंपनी लगी हुई थी और उसका नाम था भोपाल थिएटर कंपनी। थिएटर लफ्ज़ मैंने पहली दफ़ा अपनी ज़िंदगी में तब जाना कि थिएटर कुछ होता है। खैर, मैंने पहले दिन वहाँ नाटक देखा, उसके बाद फिर दो तीन दिन के बाद उस नाटक कंपनी में भर्ती हो गया। दो रुपये पचास पैसे मुझे मिला करते थे, मेरी जो तनख्वाह थी रोज़ की। और उसमें मैंने छः साल तक बिल्कुल खाना बदोशों की तरह तालीम हासिल की और रहा वहाँ और सीखने में बहुत मज़ा आया। वहाँ मुझे पता लगा कि रंगमंच, थिएटर, ये सारी चीज़ें क्या होती हैं और थिएटर में होता क्या है, थिएटर की ज़िंदगी होती क्या है, थिएटर का जो जुनून है, थिएटर की जो दीवानगी है, मुझे उस पारसी थिएटर में समझ आई। क्योंकि वहाँ जिस तरह के लोग उस कंपनी को चला रहे थे, उस कंपनी में थे एक्टर, कलाकार, पेंटर और ये सारे लोग वहाँ थे, डांसरें भी थी और सब लोग थे वहाँ पे। उनके बीच में रहा, तब मुझे इस चीज़ का आभास हुआ कि थिएटर क्या है और थिएटर की अहमियत क्या है ज़िंदगी जीने में। फिर मैं वहाँ से जब वो नाटक कंपनी ख़त्म हुई तो मैं दिल्ली आ गया। दिल्ली में नेशनल स्कूल ऑफ ड्रामा सभी जानते हैं, मैंने वहाँ एडमिशन लिया, तीन साल की वहाँ ट्रेनिंग की। उस ट्रेनिंग के दौरान मुझे नाट्यशास्त्र का ज्ञान हुआ कि नाट्यशास्त्र भी कोई ऐसा एक शास्त्र है जो जिसमें नाटक की सारी विधाएँ, नाटक के सारे, नाटक के जो डिसिप्लिन है, नाटक का जो अनुशासन है, नाटक का जो दायरा है, वो सारा कुछ नाट्यशास्त्र में दिया गया है। जीने का एक अंदाज़, जीने का एक तरीका, जज्बातों का तरीका, जज्बात किस कितने किस्म के होते हैं, बहुत सारी चीज़ें मैंने वहाँ से मुझे हासिल हुई। एक तरह से देखा जाए तो आ, मैं जिस नाटक कंपनी में था, पारसी थिएटर में, वहाँ कोई कैरेक्टर, कोई दायरा नहीं हुआ करता था, चरित्र चित्रण का कोई ऐसा कोई मतलब नहीं था, बस ऑडियंस को जो अच्छा लगे वो हम कर देते थे। लेकिन एनएसडी आने के बाद हमें पता लगा कि चरित्र चित्रण होता है, चरित्र होता है और चरित्र के दायरे से आप बाहर नहीं जा सकते। जो चरित्र है उस चरित्र के बारे में आपको जानना ज़रूरी है, उसकी रूह को समझना ज़रूरी है, उसकी आत्मा को आ, समझना बड़ा ज़रूरी है। तो जब हम कोई नाटक पढ़ते थे तो हमें समझ नहीं आता था कि इस चरित्र की रूह में कैसे जाएं। तो फिर हम वक्त को याद कर लेते कि उस तरह का कोई कैरेक्टर हमें मिल गया, उसको कैसे रहता होगा, कैसे चलता होगा, कैसे सोचता होगा, तो सिर्फ हम सोच ही पाते थे। लेकिन नाट्य शास्त्र से हमें बहुत सारी चीज़ों का पता चला कि आप दूसरों की ज़िंदगी में कैसे दाखिल हो सकते, दूसरे की रूह को कैसे अपने में समाहित कर सकते हैं। तो रस होते हैं एक तो बहुत सारे, सात नौ रस होते हैं। नौ रसों का फिर हमने अध्ययन किया कि एहसास होता है, जो आभास होता है, जो ज़िंदगी होती है, वो इन्हीं रसों के दरमियान होते हैं। जो आपके जज्बात होते हैं, जो आपकी अनुभूति होती है, जो आपकी सोचने का तरीक़ा होता है, बोलने का तरीक़ा होता है, जो आपकी मन स्थिति होती है, वो इन सभी इन्हीं रसों में ही समाहित होती है। तो ये सारी चीज़ें हमने वहाँ सीखी। मालूम हुआ कि कैरेक्टर पर कैसे काम किया जाता है।
तो ये बहुत बड़ा मुझे वहाँ से पढ़ के बहुत सारी चीज़ें समझ आई, बहुत दिशाएँ मिली मुझे कि कैरेक्टर को किस तरह समझा जाता है, कैसे समझना चाहिए। तो सारा कुछ था। दूसरे मैंने प्लेस किए, दस साल तक मैं रंगमंडल में रहा। वहाँ जाके मुझे और भी नाटक देखे और भी जैसे जैसे वक्त गुजरता रहा और हम बहुत नई नई चीज़ें हम सीखते रहे और सीखने में बहुत बेहद मज़ा आता रहा, क्योंकि थिएटर रंगमंच की यही खासियत है कि आपको अगर सीखने में मज़ा आने लग जाए तो समझिए कि आप कामयाब हैं। क्योंकि रंगमंच एक ऐसी जगह है जहाँ से आपको बहुत सारी चीज़ें मिलती हैं, जहाँ से आपको हर चीज़ मिल जाती है, आपको संगीत मिल जाता है, आपको नृत्य, डांस और जीने का एक बेहतरीन सलीका मिल जाता है कि आपको कैसे ज़िंदगी गुजारनी चाहिए। यही ज़िंदगी का मज़ा है। मुझे लगता है जो भी एक बार थिएटर में आ गया, अगर वो थिएटर वाकई थिएटर से उसे मोहब्बत है, थिएटर को अगर वाकई समझ गया है, तो ऐसा लगता है कि उसे अकेलेपन का एहसास नहीं होता। उसको इतनी सारी चीज़ें मिल जाती हैं, आपके पास म्यूज़िक है, आपके पास संगीत है, आपके पास किताबें हैं और आपके पास और भी हैं बहुत सारी चीज़ें लोगों को समझने की, लोगों के साथ रहने की, बहुत सारे सलीके आपको थिएटर रंगमंच से आ जाते हैं। ये हमें नाट्यशास्त्र सिखाता है। तो ये सारी चीज़ें मैंने वहाँ रह के सीखी और यही मौका है आप लोगों के पास, ये जो पाँच दिन हैं, मैं चाहता हूँ कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग उसमें जाएं और देखें कि नाट्यशास्त्र में जो रंगमंच की बारीकियां हैं, रंगमंच में जीने के जो सलीके हैं, जो तरीके हैं, वो कैसे हासिल किए जाएं। तो मेरे ख्याल से बहुत ही उम्दा सा एक प्रयास है ये और इसमें शामिल होना चाहिए, शामिल हो के उसका मज़ा भी लेना चाहिए और कि आगे और कैसे बढ़ा जाए और उसके मायने समझने चाहिए कि थिएटर होता क्या है, थिएटर क्यों है, क्यों हम थिएटर करना चाहते हैं, क्यों हम रंगमंच पे रहना चाहते हैं। रंगमंच में जो आपको जीने का जो कॉन्फिडेंस मिलता है, जो आपको ज़िंदगी के जो सबक मिलते हैं और अपनी ज़िंदगी को छोड़िए दूसरों की ज़िंदगी से जो सबक मिलते हैं, हासिल होते हैं, वो मुझे लगता है और किसी फील्ड में नहीं मिलते हैं। इस वजह से थिएटर को मैं खुद ही बहुत ही तहे दिल से और जी जान से थिएटर के साथ जुड़ा रहता हूँ और बहुत सारी चीज़ें सीखता रहता हूँ और सीख सीख सीखते सीखते यूँ लगता है कि अभी कुछ भी नहीं सीखा। ज़िंदगी बड़ी छोटी सी लगती है और ऐसा लगता है कि जन्म जन्म तक अगर हम सीखते रहें ज़िंदगियों को तो शायद कई जन्म लेने पड़ेंगे, तब कहीं जाके थोड़ा सा हासिल होगा। तो आप लोगों को ये पाँच दिन का मौका मिला है, तो मैं चाहता हूँ कि ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में लोग अवसर का फ़ायदा उठाएं और इससे जुड़ें और थिएटर को समझें, रंगमंच को समझें, ना, नाट्य शास्त्र को समझें। बस यही कहना चाहूँगा। धन्यवाद।